हेलो एवरीवन, मैं हूं kiran shahpuri और ये है आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। ये 31 मई से लेकर 6 जून तक की आपकी Tarot रीडिंग्स हैं, Tarot प्रिडिक्शंस हैं। और सबसे पहले अगर अभी तक आपने इस चैनल को नहीं सब्सक्राइब किया तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। इसके साथ साथ अगर आप डेली Tarot reading में इंटरेस्टेड हैं तो आप मेरा इंस्टा पेज भी विज़िट कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और दूसरी बात, इस रीडिंग को आप किसी भी साइन के हिसाब से देख सकते हैं। Sun sign, moon sign, ascendant या फिर नाम के हिसाब से भी राशियाँ होती हैं, आप उसके अकॉर्डिंग भी इस रीडिंग को देख सकते हैं। और अगर आप मुझसे पूछेंगे तो मैं आपको यही कहूँगी कि जिस साइन को आप अभी तक फॉलो करते आए हैं या फिर जिस साइन के हिसाब से आप अभी तक अपनी रीडिंग्स को देखते आए हैं, सुनते आए हैं, आप उसी साइन को फॉलो करें। तो चलिए जी शुरू करते हैं कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। तो चलिए Scorpios, आप लोगों के लिए देखें कि कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो हमारे पास प्रोफेशनल फ्रंट के लिए कार्ड्स हैं six of cups and tent. और सिक्स ऑफ कप्स का कार्ड Tarot में पास्ट की बात करता है। क्योंकि ये जनरल रीडिंग है तो थोड़ा-थोड़ा सबके लिए डिफर कर सकता है। कुछ लोगों के लिए हो सकता है कि पास्ट का कोई ड्रीम है, पास्ट की कोई विश है जिसके ऊपर आप बहुत ज़्यादा इस वीक फोकस कर रहे हैं, या फिर उसको किसी लेवल पे आप पूरा करना चाहते हैं, अचीव करना चाहते हैं और उससे ही रिलेटेड आप इनिशिएटिव्स और एक्शन ले रहे हैं। कुछ लोगों के लिए हो सकता है कि पास्ट का कोई इंसान है, पास्ट की कोई सिचुएशन है जिसके बारे में या तो आप बहुत सोच रहे हैं या फिर जो इस वीक आपकी प्रोफेशनल लाइफ में किसी तरीके से इन्फ्लुएंस कर रही है या इम्पैक्ट कर रही है। और देखिए यहाँ पे सबके लिए थोड़ा-थोड़ा डिफर कर सकता है। कुछ लोगों के लिए पॉजिटिव हो सकता है, कुछ लोगों के लिए नेगेटिव हो सकता है। और देखिए सिक्स ऑफ कप्स के ऊपर कहीं टेंट का भी कार्ड है और ये कार्ड कहता है टेम्प्ररी सिचुएशन। तो देखिए अगर कोई भी मसले हैं, कोई भी इश्यूज़ हैं किसी भी चीज़ को लेके, अगेन कहूँगी कुछ लोगों के लिए लिटरली पास्ट से रिलेटेड कोई चीज़ हो सकती है या फिर इन जनरल भी है, तो ये बहुत ही टेम्प्ररी है। वैसे तो देखिए हर चीज़ टेम्प्ररी होती है, लेकिन स्पेशली कोई इशू, कोई मसला है तो यहाँ पे आप एक सुकून महसूस कर सकते हैं क्योंकि ये बहुत ही टेम्प्ररी है और आपकी लाइफ से बहुत जल्दी चली जाएगी। लेकिन अगर कोई अच्छी चीज़ भी इस वीक आपकी प्रोफेशनल लाइफ में आ रही है तो वो भी टेम्प्ररी है। तो जितना आप मैक्सिमम इसको एंजॉय कर सकते हैं उतना करें, क्योंकि ये भी देखिए बहुत ज़्यादा टाइम तक आपकी लाइफ में नहीं रहेगी या फिर इस वीक you know रहेगी, आगे जाकर नहीं रहेगी। और कुछ लोगों के लिए हो सकता है कि कोई अपॉर्चुनिटी आपको इस वीक मिल रही है। और देखिए अगर ऐसा है तो मैं आपको यही कहूँगी Scorpios कि आप बहुत ज़्यादा ना सोचें या बहुत ज़्यादा इस अपॉर्चुनिटी को फॉर ग्रांटेड ना लें। होता है ना कभी-कभी हम सोचते हैं कि चलो भाई ये है हम ले लेंगे, आगे जाके देखेंगे कि इस अपॉर्चुनिटी का क्या करना है। तो फिर से मैं कहूँगी ये अपॉर्चुनिटी भी टेम्प्रेरी हो सकती है, तो इसको ज़रूर आप अवेल करें, इसको ज़रूर आप लें। और देखिए ओवरऑल के लिए अगर हम देखें तो कहीं सिक्स ऑफ कप्स का कार्ड हैप्पीनेस, सेटिस्फेक्शन की भी बात करता है। तो जो भी आप कर रहे हैं कहीं you know किसी लेवल पे आप सेटिस्फाइड दिख रहे हैं, या फिर इन जनरल एक सुकून, एक पीस ऑफ माइंड आपके वर्क, आपकी प्रोफेशनल लाइफ से रिलेटेड इस वीक रह सकता है। और पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड्स हैं कॉम्प्रोमाइज़ एंड फ्लैग। तो देखिए कॉम्प्रोमाइज़ का कार्ड बहुत ही क्लियरली कहता है कि कुछ कॉम्प्रोमाइज़ेस, कुछ एडजस्टमेंट्स पर्सनल फ्रंट पे आपको इस वीक करने पड़ सकते हैं। और वैसे भी देखिए Scorpios, ये लाइफ है, कभी भी एक समान नहीं होती, हमेशा ही खुशी या सक्सेस नहीं होता है, कितनी बारी हमको एडजस्टमेंट्स करने पड़ते हैं। लेकिन देखिए एक चीज़ का ख्याल रखें कि इतने ज़्यादा एडजस्टमेंट्स ना करें कि खुद को भूल जाएं या फिर you know खुद के लिए ही कहीं आप ना सोच रहे हों। क्योंकि देखिए यहाँ पे फ्लैग का कार्ड कहता है do not be tempted to lower your standards. तो फिर से मैं कहूँगी कि देखिए एडजस्टमेंट्स करने पड़ते हैं, आप ज़रूर करें, लेकिन कहीं अपना स्टैंडर्ड इस प्रोसेस में आप लो ना करें। और फिर से मैं कहूँगी कि अपने आप को ना भूलें, अपने आप को इग्नोर ना करें, अपने आप को बिल्कुल ही बैक फ्रंट पे या बैक सीट पे ना रखें। और देखिए यहाँ पे भी सबके लिए थोड़ा-थोड़ा डिफर कर सकता है। कुछ लोगों के लिए रिलेशनशिप से रिलेटेड कॉम्प्रोमाइजेस हो सकते हैं, कुछ लोगों के लिए लाइफस्टाइल से रिलेटेड कॉम्प्रोमाइजेस हो सकते हैं, कुछ लोगों के लिए बिहेवियर या कोई आदत से रिलेटेड कुछ कॉम्प्रोमाइजेस, कुछ एडजस्टमेंट्स इस वीक आपको करने पड़ सकते हैं। और देखिए यहाँ पर गाइडेंस से आप लोगों के लिए कार्ड है डिस्कवरिंग ट्रुथ, और ये कार्ड कहता है you stand in the light of truth. तो देखिए बहुत ही क्लियरली आप लोगों के लिए मैसेज है कि जो भी आप कर रहे हैं आप रियलिटी या सच से अपने आप को ज़रूर वाकिफ़ करें। कभी-कभी क्या होता है ना कि हम खुद ही डिनायल मोड में रहते हैं, जो भी रियलिटी होती है उसको एक्सेप्ट नहीं करते हैं, क्योंकि हमें पता होता है कि you know अगर हमने रियलिटी को फेस किया तो हम हर्ट हो सकते हैं और कहीं हम जानबूझ के उस चीज़ को इग्नोर करते हैं। तो कुछ लोगों के लिए अगर ऐसा हो रहा है तो ज़रूर you know reality को एक्सेप्ट करें। कुछ लोगों के लिए हो सकता है कि कुछ चीज़ों से या कुछ सच से आप वाकिफ़ नहीं हैं, तो इन नटशेल कोई भी बड़ा डिसीजन लें, कोई भी बड़ा एक्शन लें, तो जो भी सच है उससे ज़रूर अपने आप को वाकिफ़ करें या उसको ज़रूर आप एक्सेप्ट करें, उसको ज़रूर आप फेस करते हुए ही चीज़ों को डील करें। एंड Astrology से आप लोगों के लिए कार्ड है नेपच्यून, और इसके हिसाब से ग्रीन कलर आप लोगों के लिए लकी रह सकता है। एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए इस वीक रहेगा वेडनेसडे। तो ये था Scorpios आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन पे ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए।